सिर्फ एक बार इस special step से आपने कड़ाई पनीर बना ली तो किसी धाबे या होटल कहीं जाने की जोत नहीं पड़ेगी हर बार कड़ाई पनीर घर में ही बनेगी वो भी बीना क्रीम, बीना काजू, बीना किसी महनत के आज मैं आपको बताऊंगी वो secret मसाले जिससे आपके कड़ाई पनीर भी बनेगी बिल्कुल धाबा style में इंडिया में आप कहीं भी चले जाएं, अगर पाच कोई भी सबची ओडर करनी हो तो उसमें से सबसे special कड़ाई पनीर ही रहती है दोस्तों सबकी तो चलिए बनाते हैं आज वही कड़ाई पनीर वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंट्स आप सभी से निवेदन है अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज आप लाइक करें शेर करें और सबस्काइब करें तो चलिए फ्रेंट्स आज बनाते हैं बिना देर की एक कड़ाई पनीर उसके लिए मैंने सिर्फ सबसे पहले एक पेन ले लिया है अब हमारा सिक्रेट मसाला रोस्ट करेंगे फ्रेंट्स उसी से अमारी कड़ाई पनीर बहुती जोड़दार बनकर तयार होगी इसके लिए मैंने एक चम्मच जीरा लिया है दो चम्मच खड़ा धनिया लिया है तीन साबुत लाल मिर्ची ली है दो इलाईची ली है चार लोंग ले लिए फ्रेंट्स और ये चार काली मिर्ची भी ले लिए इन सब को अच्छे से हम भून लेंगे अच्छे से रोस्ट क हमारी ग्रेवी बहुती अच्छी बनकर तैयार होईगी बिल्कुल धाबा स्टेल वाली फ्रेंड और यही एक सिक्रेट मसाला है जिससे हमारी कड़ई पनी बहुती जाधा टेस्टी लगेगी यह देखिए सारे डोस्ट हो चुकें अच्छे से बिल्कुल जले नहीं है फ्रें मैं बहुती इसे ट कर सकते हैं यह देखिए अब हम यहां पे एक बाउल लेंगे उसमें मैं के थोड़े बड़े ही तुकडे कर दिये हैं और लसन भी ले लिए यहाँ पर मैंने दो प्याज लिए थे फ्रेंद इसे भी हम अच्छे से ग्राइड कर लेंगे इसमें मैंने दो प्याज, दो हरी मिर्ची और लसन डाल दिये हैं ये देखिए फ्रेंद अब इसमें इसे अच्छे से बारी ग्राइंड कर लेंगे और इसका अच्छे से पेस्ट बना लेंगे यहां मैंने सभी को मेडियम चॉप्ड किया है और हम अच्छे से इसे ग्राइंड कर लेंगे और इसका पेस्ट तयार कर लेंगे यह देखिए फ्रेंड हमने प्याज और हरी मिची का पेस्ट रेडी कर लिया है इसी तरह से हमने चार टमाटर लिये हैं उनकी भी पेस्ट प्यूरी बना ली है अब यहां मैंने फ्रेश अमूल का धाइसो ग्राम पनीर लिया है फ्रेंड आप चाहे तो आपके अकोडिंग कम या जाधा भी कर सकते हैं पर यह चार मेंबर के लिए इनफ है धाइसो ग्राम पनीर तो होना ही चाहिए फ्रेंड यह देखिए इसे हमने स्क्वेर में कट कर लिया है आप चाहे तो राउंड शेप में या फिकिसी भी शेप में कट कर सकते हैं अब हम इसमें मसाले कोट करेंगे यहां मैंने आधा चमच हल्दी पावडर आधा चमच लाल मिर्ची आधा चमच धनिया और आधा चमच मैंने सॉल्टेड किया है इसमें कि इस से हम अच्छे से पनीर को कोट कर लेंगे इन सब मसालों से यह देखेए फ्रेंड कितने अच्छे से मसाले लग गए यह देखिए एक बहुती बढ़िया कोट हो चुका है अब हमारा पनीर आप एक पेन लेंगे पेन में दो टेबल स्पून मैं ने घी एड किया है इसमें अब हम एक बड़ी शिम्ला मिल्ची के स्क्वेर में कट करके पिसेज ढाल देंगे और यहां पर मैंने दो प्याज लिंए हैं वो भी स्क्वेर में कट कर दिये हैं ये देखिए इस तरह से और इसमें एक छोटा मेडियम साइज का टमाटर भी कट करके डाल दिया है आप किसी भी साइज में काटके इन्हें डाल सकते हैं अब हम इसे 5 मिट कुखोने देंगे ये देखे कितने अच्छे से हो गए है इन्हें थोड़ा सा हलका ही कुखोना है ताकि इसका जो क्रंची जो है वो सब इसमें आएगा टेस्ट पनीर में ज्यादा कुख हमें इसे नहीं करना है अब ये जो पनीर हमने मसालों के साथ कॉट किया हुआ था वो भी इसमें हम डाल देंगे ये देखे फ्रेंड अब हलके आतों से ही इसे चलाना है क्योंकि हमारा पनीर बहुती ज़्यादा सॉफ्ट है ये देखे फ्रेंड इसे पाच मिट के लिए कुक करते रहेंगे ये देखे अब हम गेस का फ्लेम बन कर देते हैं दोस्तों मैंने या एक कड़ाई ली है कड़ाई में मैंने दो टेबल इस्पून ओइल रखा है क्योंकि हमने थोड़ा सा घी भी रखा था पहले वो घी भी इसी में आए जाएगा ये देखिए मैंने एक पिंच हींग डाली है आधी चम्मच राई और आदा चम्मची जीरा डाला है इसमें इसमें मैंने एक डाल चीनी का टुकड़ा डाला है अगर आपको इसका फ्लेवर नहीं पसंदे तो आप मत डालिए इसको स्किप भी कर सकते हैं और ये जो मैंने पेस्ट रेडी किया हुआ था प्याज और मिर्ची का वो भी मैंने इसमें एड कर लिया है अब हम इसे अच्छे से हिलाएंगे जब तक इसका कच्चापन दूर नहीं हो जाए फ्रेंड उसके बाद हम इसमें टमाटा की प्यूरी एड करेंगे ये देखिए हलका ब्राउन होने लगा है अब हम इसमें वो प्यूरी जो हमने रेडी कियूटी वो भी एड कर लेंगे ये देखिए फ्रेंड अब हम इसमें मसाले एड करेंगे मैंने आपे दो बड़ा चमच लाल मिर्ची का लिया है आधी चमच मैंने हल्दी यूज करिए आधी चमच मैंने इसमें धन्या पाउडर एड किया है फ्रेंड और दो टेबल स्पून मैंने नमक एड़ किया है अगर आपको नमक कम पसंदे तो आप नमक कम डाले ये देखे फ्रेंड हमारे मसाले इसमें अच्छे से पक रहे हैं अब हमने जो सिक्रेट मसाला अमारा बनाया था वो भी हम इसमें एड़ कर देंगे या मैंने तीन टेबल स्पून वो सिक्रेट मसाला डाला है इससे हमारी ग्रेवी बहुती अच्छी बनकर तयार होगी फ्रेंड बहुती लाजवाब लगेगी वो ग्रेवी जो बनेगी कडाई पनी बहुती ज़्यादा टेस्टी और लजीज लगेगा यह देखिए फ्रेंड हमने इन मसालों को कुक होने के लिए पाच मिट के लिए छोट दिया है अब इसमें से ओल रिलीज हो गया है यह देखिए तो मैंने इसमें एक टेबल स्पून दही एड किया है आप चाहें तो इसकी जगए फ्रेश क्रीम भी यूज कर सकते हैं फ्रेंड यह देखिए दई भी हमारा कितना अच्छा पक गया है यह देखिए फ्रेंड हमारी ग्रेवी इसकी खुश्बू बहुती शानदार आरी यह पूरे घर में हमारा मसाला ओल्मोस्ट पूरा रेडियो चुका है अब इसमें हम पनीर और वो जो हमने शिमला मिर्ची प्याज यह सब कुछ रोस्ट किये थे वो भी हम इसमें एड कर लेंगे यह देखिए फ्रेंड अब इसमें जो हमने घी यूज किया था वो भी इस ग्रेवी में आ जा आते रहिए फ्रेंड यह देखिए अब यह थोड़ी से टाइट लग रही है तो हम इसमें आधा कटोरी पानी एड करेंगे कि यह देखिए फ्रेंड इसमें मैंने अब कसूरी मेथी भी थोड़ी सी एड कर ली है इससे भी सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है दोस्तों यह देखिए हमारी सब्जी बिल्कुल बनकर तैयार है कड़ई पनीर आप इसको किसी के भी साथ सर्व करें रोटी नान अगर नान के साथ आएंगे तब तो इसका मज़ा और भी दुगना हो जाएगा दोस्तों अब आपको कहीं धाबा होटल रेस्टोरेंट में जाने की जुद नहीं है अगर आप इसी तरह से सिक्रेट मसाले के साथ यह कड़ई पनीर हमेशा बनाएंगे तो यह सभी को बहुत पसंद आने वाला है हर कोई आपकी तारिफ करेगा दोस्तों मुझे तो यह बहुती तो केसी लगी दोस्तों यह आपको कड़ई पनीर अगर आप इस तरह से ट्राइ करते हैं तो यह सभी को बहुत पसंद आएगी आप इसको जरूर सभी के साथ शेयर करें और सभी ओकेजन पे इसे ट्राइ करें फ्रेंट्स और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना आप बिलकुल ना भूलें थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग मै वीडियो फ्रेंड्स